उतर जमू कश्मीर में बढ़ रहे आतंकी हमलों को लेकर विपक्ष ने जमू कश्मीर विधासवा में सरकार से जवाब मांगा है राज्य में सरक्षा के क्या हालात हैं इस बावत विपक्ष चाहता है कि सरकार सदन में जवाब दे विपक्ष के मांग पर सरकार ने कुछ हद तक जवाब देने की कोशिश की जिफ्टी सीम निर्मल सिंग ने बताया कि विपक्ष की तरह ही सरकार भी इस मुद्दे पर गंभीर है और आवश्चक जानकारी दे दी गई है साथी सरकार ने भरोसा दिया कि गुरुवार को इस बावत जीटेल में जानकारी दी जाएगी उनका कहना था कि जो क्या इसके उपर हो रहा है इसके उपर जो एक सरकार की और से स्टेटमेंट आए सरकार जो कर रही है और सेंटर के द्वारा क्या इस परकार से उसके कोईडिनेशन के साथ क्या हो रहा है गे कुल मिला के जितना अवश्यक है उतना हाउस को एपराइस किया जाए और हमने इसके लिए एडमिट किया है कहा है कि कल सरकार इसके उपर स्टेटमेंट देगी दूसरी तरफ विपक्ष का आरोप है कि सरकार जनता से की अवायदे पूरे करने में नागाम रही है जिसके चलते सुबे में ऐसे हालाद पैदा हुए है कोई ना कोई कोई ना कोई ऐसा वाकव होता स्केरिटी फोर्स या बागी लोगों पे जिससे ये आपको सीधा पतल अगरा है कि यहां हालाद बहुत खराब है गुसा भी सरकार के खलाब है कि हजारों में लोग इनके जनाजे में आते हैं और स्टूड पैल्टिंग करते हैं अब कई इनकॉउंटर हो तो लोग निकलते हैं खलके उनके खलाब र sırत करते हैं एक संगीरिटी पूर यह एक संगीर भ़शा है इसका कारण ये भी है कि सरकार ने जो वाद़ किये थे एलेक्शन से पहले लोगों के साथ bomber है उन्होंने जो नवजमानों को खास कर जह से नवजमान ने 70% से उसमेंं टुप पार्ट इलेक्शन तो वो आपने उनके साथ एकदम उनके साथ दोखा किया और वो मैंस टीम से हट दरसल पंपोर में आतंग की हमले के बाद बिल्ली में केंद्रे ग्रह मंतरी राजना सिंग ने हाई लेवल बैठक की थी जिसमें कुछ जरूरी दिशा निर्दीश जारी किये गए थे जमो किश्मीर से खालेद उसेम सीमीरिया